नमस्कार, मैं सतीश कुमार एस टी आर खेती में एक बार फिर से स्वागत करता हूँ। धान की फसल में जब बालियाँ निकल जाती हैं, बालियाँ निकलने के बाद दुग्धावस्था में एक फफूंद जनित रोग हमको दिखाई पड़ता है, जिसको false smut, कंडुआ, झूठा रोग, नकली रोग या हल्दी रोग नाम से किसान भाई अलग अलग क्षेत्र में जानते हैं। यदि यह false smut रोग लग जाता है हमारी धान की फसल में तो सात प्रतिशत से सत्तर प्रतिशत तक भारी नुकसान उठाना पड़ता है। इसका लगने का मुख्य कारण होता है जब वातावरण में आर्द्रता अधिक होती है और उमस बढ़ जाती है, यानी टेम्परेचर अधिक बढ़ जाता है और आर्द्रता भी साथ में होती है, तो यह फफूंद जनित रोग काफ़ी अधिक लगता है। प्रायः जो अधिक उत्पादन देने वाली धान की फसलें हैं या हाइब्रिड फसलें हैं, उसमें false smut रोग अधिक लगा हुआ दिखाई पड़ता है और जिसके कारण किसान भाइयों को आखिर में नुकसान उठाना पड़ता है। तो यदि समय पर हम इस पर कंट्रोल कर लें और सही तरीके से हम दवाओं को यूज कर लें तो कंडुआ रोग यानी false smut पर हम आसानी से नियंत्रण कर सकते हैं। एक चीज़ दोस्तों आपको ध्यान रखना होगा, यदि आप जिस खेत में पहले धान की रोपाई की थी, यानी इसके पहले धान की यदि आपने रोपाई की है और उसमें यह रोग पिछले वर्ष भी लगा था, तो या तो आप वैरायटी ऐसी लगाए हों जिसमें कंडुआ रोग नहीं लगता हो। यदि आपने वैरायटी फिर भी वही लगाई है जिसमें कंडुआ रोग लगा हुआ था तो आपको शोधित करने करके बुआई करना था। यदि आपने शोधित करके नहीं बुआई किया है और पिछले वर्ष रोग लगा था तो जो टेलरिंग की अवस्था होती है, यानी टेलरिंग हो चुकी होती, उसके बाद जो पौधे की बढ़वार का समय होता है उस समय से लेकर के बालियां निकलने यानी गोभ की अवस्था से पहले यानी बीच में ही आपको दवाओं का स्प्रे कर लेना है, जिससे इस रोग यानी false smut रोग पर आप आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। यानी जब बालियां निकलेंगी तो स्वस्थ रहेंगी, उसमें किसी भी प्रकार का कंडुआ रोग नहीं लगेगा। इसके लिए कुछ दवाएं हैं, इसमें से कोई भी आप दवा आसानी से यूज कर सकते हैं। एक दवा है हेक्साकोनाजोल, इसकी 80 180 एम एल मात्रा से लेकर के 200 एम एल मात्रा लेकर के एक एकड़ में स्प्रे कर देना है। दूसरा स्प्रे 10 से 12 दिन के बाद आपको फिर से कर देना है, जिससे आप इस रोग पर आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। इसके अतिरिक्त दूसरी दवाएं हैं, उसको भी हम बता देते हैं, जो भी आपके मार्केट में मिल जाए, उपलब्ध हो, उसको यूज कर सकते हैं। दूसरी दवा है क्लोरोथाइलोनिल, इसकी 400 ग्राम मात्रा एक एकड़ में यूज करना है। तीसरी दवा है कार्बनडाजिम 50% की 400 ग्राम मात्रा एक एकड़ में डालना है। चौथी दवा है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड, ये भी 50% वाली की 400 ग्राम मात्रा एक एकड़ में यूज कर सकते हैं। इसको 180 लीटर से 200 लीटर पानी में मिला करके आपको स्प्रे करना है, तो आसानी से कंडुआ रोग लगने से आप पहले ही बचाव कर पाएंगे, क्योंकि कंडुआ रोग यदि लग जाता है तो काफ़ी अधिक, हमने पहले ही बताया है, नुकसान होता है। यदि बालियां निकल आई हैं और उसमें जो है दाने भरने के समय आपके खेत में कंडुआ रोग के लक्षण शुरुआती दिखाई पड़ने लगे, यानी एक दो बालियों पर दिखाई पड़ने लगे हैं, तो आपको बहुत साधारण सा एक काम करना है, पॉलीथीन ले लेना है और रोगग्रस्त बालियों को तोड़ करके और उसमें डाल लेना है, जिससे वो इधर उधर उसका कंड ना फैले, यानी उसके जीवाणु जो हैं दूसरे बालियों पर ना पड़े और खेत में आगे ना बढ़ने पाए। उसको तोड़ करके आपको बालियों को उस पॉलीथीन से खेत के बाहर निकाल देना है। उसके बाद आपको दवाओं को स्प्रे कर देना है। जो दवाएं हमने बताई थी इसमें से कोई दवा आप लेकर के सेम डोज में स्प्रे कर सकते हैं, लेकिन इसके अतिरिक्त आप दूसरी दवाएं भी हैं उसको भी यूज कर सकते हैं। जैसे प्रोपोकोनिजोल जो है इसकी 180 से 200 एम एल मात्रा, इसको भी बालियां निकलने पर, कंडुआ रोग दिखाई पड़ने पर स्प्रे कर सकते हैं। तो ये चार पांच दवाएं हैं, इसमें से जो भी आपको मिल जाए उसको आप स्प्रे कर दीजिए। दो से तीन बार स्प्रे करने पर कंडुआ रोग पर आसानी से कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये छोटी सी जानकारी आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद हो सकती है यदि आपके खेत में भी कंडुआ रोग दिखाई पड़ता है। तो आज के लिए इतना ही, लेकिन उसके पहले आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा करके ऑल नोटिफिकेशन कर दीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।